नमस्ते सभी को, एक बार फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में। और हम वीडियो बना रहे हैं भगवान शिव के ऊपर। भगवान शिव के जो सारे आयाम हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। कल हमने जाना था चंद्रमा के बारे में कि जो भगवान शिव के ऊपर चंद्रमा जो दिखाया जाता है उसका मतलब क्या है, जो ढलता हुआ जो चंद्रमा है वो। आज हम जानते हैं जो त्रिशूल के विषय में। हमने देखा कि भगवान जो शिव हैं उनकी जो, उनका जो मूर्ति होती है तो वहाँ पर त्रिशूल जो है उनका मुख्य एक हथियार के रूप में दिखाया जाता है। सबसे पहले तो ये देखिए कि जो त्रिशूल है वो क्या है, एक हथियार है। उस हथियार का मतलब है कि वो उसकी कुछ उपयोगिता है, वो एक टूल है। ठीक है, त्रिशूल जो है वो एक टूल की तरह दिखाया गया है, मतलब वो हर समय उपयोग करने की चीज़ नहीं है, उसको भगवान शिव कभी-कभी उपयोग करते हैं। यानी वो जो त्रिशूल है वही हमारे पास भी वही हथियार है, लेकिन वो हथियार जो है वो हमें कभी-कभी यूज़ करने के लिए उसकी कुछ उपयोगिता है। और उसके जो तीन शूल हैं तो उसका क्या मतलब है, उसका मतलब है तीन गुण। तीन गुण जो हैं उनके ऊपर विजय प्राप्त कर लेना, यानी जो उस शिव तत्व को जान लेगा वो उन तीन गुणों के ऊपर विजय को प्राप्त कर लेगा। जो सत्व रजस तमस तीन गुण हैं। सात-, सात्विकता है जो प्योरिटी है, राजसिकता है जो थोड़ी संसारिकता है जो थोड़ा, अ, मीडियम लेवल है, और तामसिकता है वो डार्कनेस है। ये तीन गुण हैं। इन तीन गुणों को के विभिन्न रूप हैं, इन्हीं से सारी चीज़ें बनी, बनी हुई हैं। सारी प्रा-, प्रकृति की जितनी भी चीज़ें बनी सब इन्हीं से, इन्हीं को मिला के बनी हैं। अब इन तीन गुणों के ऊपर विजय प्राप्त कौन कर पाएगा? जो उस शिव को जान लेगा। इसका अपोजिट भी, उल्टा भी सी-, सही है कि जो तीन गुणों पर विजय प्राप्त करेगा वही शिव को जान पाएगा, या जो शिव को जान लेगा वही तीन गुणों पर विजय प्राप्त कर पाएगा। और तीनों जो गुण हैं वो एक हथियार की तरह हैं। भगवान शिव के आपने अवतार देखे हैं, उनके विभिन्न रूप देखे हैं, तो उनको क्रोध भी आता है। जब वो तमस का उपयोग करना है तो भैरव के रूप में भी है, तो जब ज्ञान का रूप देना तो वो वैसा अवतार भी लेते हैं। वो ज्ञानी भी हैं, वो, अ, माँ पार्वती को इतने, इतना ज्ञान दे रहे हैं, एक प्रकार से सारे तंत्र मंत्र का ज्ञान दे रहे हैं, साधना पद्धतियों का ज्ञान दे रहे हैं। वो ज्ञानी भी उतने बड़े हैं। जब उनको राजसिक रूप है तो वहाँ भी वो अपना वही रूप, वो रूप भी उपयोग करते हैं, लेकिन वो तीनों गुणों का उपयोग कर रहे हैं वो एक टूल की तरह, जहाँ जिस चीज़ की उपयोगिता है उसका उपयोग कर रहे हैं, ना कि उनके वशीभूत हो रहे हैं। तो त्रिशूल जो है वो तीनों गुणों के ऊपर विजय प्राप्त करने की बात को रिप्रेजेंट करता है। और हथियार होना यानी एक उसका कि एक टूल है, एक उपयोगिता है उसकी, उसका उपयोग कभी-कभी होना, मतलब वो जब जब ज़रूरत पड़े तो अपना विकराल रूप भी दिखा धारण कर लेना, अपना तांडव भी दिखा देना, विनाशक रूप भी धारण कर लेना, लेकिन वो कभी-कभी एक हथियार की ज़रूरत कब पड़ती है, कभी-कभी, तो वो इसलिए एक टूल के रूप में भी दिखाया गया है। और त्रिशूल को रखा गया भगवान शिव से दूर, थोड़ा दूरी पर आपने देखा होगा, थोड़ा साइड में रहता है, तो वो एक डिटैचमेंट, तीन गुणों से दूर हटने का, तीन गुणों से हटके एक सेल्फ ऑब्जर्वेशन की स्टेट भी आप बोल सकते हैं कि आप तीन गुणों से हटके उस शिव तत्व में, उस शिव की अवस्था में खुद को योग की अवस्था में आप कनेक्ट करते हैं। तो उन तीन गुणों से दूर हटना पड़ेगा, जो एक हथियार की तरह है, जो किसी को जो विनाश भी कर सकते हैं, जो रक्षा भी कर सकते हैं। तो उनका रक्षा के के लिए, किसी के किसी के जीवन को बचाने के लिए उनका उपयोग कर सकते हैं हम। तो उन तीन गुणों से ऊपर उठने की जो क्रिया है वो त्रिशूल रिप्रेजेंट करता है कि भगवान शिव को अगर पाना है तो तीन गुणों से ऊपर आपको सेल्फ ऑब्जर्वेशन की स्टेट में रहना पड़ेगा, तभी उस शिव तत्व को समझ पाएंगे। और शिव तत्व को समझने के लिए तीन गुण से ऊपर, और शिव तत्व को जो जान लेगा वो तीन गुणों के ऊपर विजय प्राप्त कर लेगा। जैसे भगवान शिव का कंट्रोल जो है उनके त्रिशूल के ऊपर है, तो ऐसे ही शिव तत्व को जानने वाले का कंट्रोल उसके तीनों गुणों के ऊपर रहता है। तो तीन शूल तीन गुणों को हैं रिप्रेजेंट करते हैं, और उनसे डिटैचमेंट, उनसे अलग होना, उनका देखभाल के उपयोग करना, समझदारी के साथ उपयोग करने की बात यहाँ पर दर्शाई गई है। इसके अलावा जो है तीन चीज़ें जो हैं कई सारी चीज़ें रिप्रेजेंट करती हैं। तीन चीज़ें जैसे समझो कि तीन नाड़ियाँ भी हैं, लेकिन वो हम कनेक्ट करेंगे जो भगवान शिव के जो नाग जो है शरीर पर, उनसे संबंधित है नाड़ियाँ, क्योंकि नाड़ियाँ शरीर के अंदर हैं और नाग भी शरीर के ऊपर है। लेकिन त्रिशूल जो है अलग है, वो एक दूरी पर है, तो उसको दूरी में तीन गुणों को ही ये रिप्रेजेंट करता है। यानी भगवान शिव जो है वो तीन गुणों के विजेता माने गए, यानी जो शिव तत्व को जान लेता है वो तीन गुणों के ऊपर विजय प्राप्त कर लेता है, और वो हर प्रकार के हर प्रकार के पाप कर्म से, हर प्रकार के पुण्य कर्म से, हर प्रकार के राजसिक कर्म से मुक्त हो जाता है। सतो तमस और सतो रजस तमस से ऊपर उठने की बात यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है भगवान शिव का त्रिशूल। और उनका देखभाल के उपयोग करना, उनकी उपयोगिता को समझ के ऑब्जर्वेशन के साथ उनका उपयोग जीवन में करने की बात को सिखाता है। तो ये त्रिशूल का मतलब था।
और यही हथियार, ये जो तीन शूल हैं, ऐसे ही हथियार भगवान प्रकृति ने हमें दिए हुए हैं, उनका देखभाल के। जैसे क्रोध है, क्रोध आपके पास एक हथियार है, उसकी उपयोगिता है जीवन बचाने के लिए, सर्वाइवल के लिए, कभी जान पर कोई खतरा हो, कोई बहुत अत्याचार हो तो उसका उपयोग आप कर सकते हो। लेकिन क्रोध का दैनिक जीवन में उपयोग करोगे तो वो हानिकारक होगा सबके लिए। तो ऐसे ही क्रोध है, काम है, मोह है, लोभ है, लालच है, ये सब चीज़ें जो हैं थोड़ी उपयोगी हैं, इनकी उपयोगिता प्राकृतिक रूप से दी हुई है, उसको समझ के इनसे दूर हटने की बात जो है कि समझ के देखभाल के उनका उपयोग करना, समझदारी के साथ उपयोग करना, उनके ऊपर कंट्रोल और नियंत्रण लेके आना, इस संयम की बात जो है भगवान शिव करते हैं। तो ये आज की वीडियो में इतना ही है। नेक्स्ट कल वीडियो में हम जानेंगे कि जो भगवान शिव के ऊपर जो नाग हैं डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के, उनका क्या मतलब है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सबका धन्यवाद, सबको नमस्ते, ओम नमः शिवाय।